नमस्कार दोस्तों दोस्तों स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Samadhan doctor में। तो दोस्तों आज मैं आपको स्टरलाइजेशन की लाइव वीडियो दिखाऊंगा। हालांकि ये वीडियो मैं मेरे दूसरे चैनल पर दिखा चुका हूं, लेकिन मुझे ये लग रहा है कि उस चैनल पर जो मेरी ऑडियंस है samadhan doctor की, उसकी पूरी रीच नहीं है, यानी कि सारे लोगों तक शायद ये वीडियो नहीं पहुंचा। इसीलिए मैं इस वीडियो को आज दोबारा मेरे इस चैनल के ऊपर दिखा रहा हूं। दोस्तों ये जो वीडियो है ये मैंने लाइव स्टरलाइजेशन का बनाया है और इस वीडियो को आप बड़े गौर से देखना, ये अब तक का सबसे अच्छा वीडियो है जो मैंने कवर किया है। आपके जो सवाल होते हैं कि नसबंदी में कितना टाइम लगता है, नसबंदी के दौरान महिला होश में रहती है कि बेहोश रहती है, इस प्रोसेस में दर्द होता है कि नहीं होता, ये सारे जो सवाल आपके जहन में चलते हैं कहीं ना कहीं, ये सारे सवाल इस वीडियो को देखने के बाद कंप्लीट हो जाएंगे। आप देखेंगे कि इस नसबंदी वीडियो के अंदर जो स्टार्ट से आखिर तक का जो वीडियो है उसमें मैं कहीं-कहीं बोलूंगा, थोड़ा-थोड़ा जो आपको समझाऊंगा। आप देखना इसमें कोई कटिंग नहीं होगी बीच के अंदर, जब वो वीडियो चलेगा ओटी के अंदर का, उसमें मैं कोई कट नहीं लगाऊंगा, एडिटिंग नहीं करूंगा, बिल्कुल पूरी एक वीडियो होगी और उसमें नेचुरल जो अंदर की आवाज़ है वो भी आएगी। आप कह सकते हैं कि सर आपने म्यूट कर दी होगी आवाज़, ओरिजिनल ओटी की आवाज़ नहीं आ रही होगी। बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल आवाज़ म्यूट नहीं करूंगा, ओटी की आ-, अंदर की आवाज़ भी आती रहेगी। तो आप गौर करके ये देखना कि नसबंदी प्रोसेस में कितना टाइम लगता है, महिला होश में रहती है कि नहीं रहती, और जब नसबंदी होती है तो महिला को दर्द होता है कि नहीं होता। ये सारी चीज़ें आप इस वीडियो में गौर से देखना। तो चलिए दोस्तों चलते हैं ऑपरेशन थिएटर के अंदर। तो चलिए दोस्तों ये ओटी के अंदर का सीन है और यहाँ आप देख रहे हैं कि जो डॉक्टर साहब हैं वो एक इंजेक्शन तैयार कर रहे हैं जो इस महिला की नाभि के पास लगाया जाएगा। इस इंजेक्शन के लगने के तुरंत बाद ये नाभि वाला जो हिस्सा है दोस्तों ये पूरी तरह सुन्न हो जाएगा। यहाँ पर कुछ भी अगर वो प्रोसेस करेंगे तो महिला को दर्द नहीं होगा। ध्यान रहे महिला को एक इंजेक्शन पहले भी लगा चुके हैं जो कि सेडेशन नशे का इंजेक्शन होता है। वैसे ये महिला पूरी तरह होश में है। अभी ये जो महिला के पेट के ऊपर रखा है ये सिजेरियन ब्लेड है, इससे यहाँ छोटा सा कट लगाया जाएगा जिससे कि एक बारीक होल किया जाएगा जिसके द्वारा CO2 gas महिला के पेट में दी जाएगी। दोस्तों आप ओटी की पूरी आवाज़ सुन रहे हैं। ये देखिए ये छोटी सी नली है और इसमें ये आगे एक सुई लगी हुई है जिससे कि यहाँ छेद किया जाएगा और CO2 gas महिला के पेट में भरी जाएगी। CO2 gas human friendly gas होती है। महिला के पेट में या फिर स्टरलाइजेशन जो करते हैं तो उस टाइम जो पेट के अंदर CO2 दी जाती है वो इसीलिए दी जाती है कि जो ऑर्गन्स हैं अंग वो अलग-अलग हो जाए, मतलब ऊपर की चमड़ी अलग है। ये दोस्तों ट्रोकार है, ये होल कर दिया है और ये निडल बाहर निकाल ली, ट्रोकार अंदर रह गया।
इसी ट्रोकार के अंदर ये लेप्रोस्कोप डाल के नसबंदी की जाएगी। तो मैं आगे का प्रोसेस आपको ज़्यादा नहीं बताऊंगा, आप जानते हो। आप गौर से इस पूरी वीडियो को देखिए और ये देखिए कि महिला ड्यूरिंग सर्जरी चिल्लाती है कि नहीं चिल्लाती, दर्द होता है कि नहीं होता, जबकि ये महिला पूरी तरह होश में है। दोनों फैलोपियन ट्यूब ब्लॉक कर दी गई है, रिंग चढ़ा दी गई, लेप्रोस्कोप निकाल लिया। अब इस ट्रोकार की स्विच को दबा के CO2 gas पूरी तरह बाहर निकाल दी जाती है। सारी गैस बाहर निकल चुकी है, ट्रोकार भी बाहर निकाल लिया। अब आप देखेंगे कि जहां पर ट्रोकार डाला था, मतलब होल किया था, वहां कोई ब्लीडिंग नहीं है। देखो आपको साफ दिख रही है। आज मैंने सीन ब्लर नहीं किया, आप बार-बार कहते हो कि मैं ब्लर कर देता हूं। देखिए क्लियर देखिए, जो नर्स है स्टाफ वो यहाँ एक स्टिचेज लगा रही हैं और कोई ब्लीडिंग वगैरह कुछ नहीं है। देखिए केवल एक स्टिचेज, ओनली एक टांका यहाँ लगा दिया जाएगा, कोई ब्लीडिंग वगैरह यहाँ नहीं हो रही। आप बिल्कुल देख रहे हैं, मैंने कोई सीन आज ब्लर नहीं किया है। देखिए बिल्कुल दिख रहा है, ये देखिए कोई ब्लीडिंग बिल्कुल भी नहीं है, एकदम साफ है। अब ये छोटी पट्टी लगा के और ऊपर से टेप कर दिया जाएगा। महिला बिल्कुल होश में है। अभी आप देखेंगे ये बिल्कुल खुद खड़ी होके और जाएगी। आपने पूरी सर्जरी में देखा होगा बिल्कुल महिला नहीं चिल्लाई, यानी कि दर्द बिल्कुल नहीं हुआ। सेडेशन देना ज़रूरी होता है, नशा देना ज़रूरी होता है। और जहां देखिए अब ये बिल्कुल खड़ी हो गई, खुद खड़ी हो गई और चल के ये साइड में जाएगी। इसको कुछ देर के लिए साइड में यहाँ बेड के ऊपर लिटा दिया जाएगा, ऑब्जर्वेशन में रखा जाएगा और उसके बाद इस महिला को वार्ड के अंदर शिफ्ट कर दिया जाएगा आराम करने के लिए। ये पूरा प्रोसेस दोस्तों आपने देखा, आपको पूरा प्रोसेस समझ में आया होगा, कितना टाइम लगा, दर्द हुआ कि नहीं हुआ, महिला चिल्लाई कि नहीं चिल्लाई। ये वीडियो मेरा दिखाने का यही उद्देश्य था। हाँ तो दोस्तों देखा ना आपने कैसे होता है ऑपरेशन। I hope आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। अब भी अगर आपके दिमाग में कोई सवाल रह गया है, जहन के अंदर कोई सवाल रह गया है, तो मुझे कमेंट जरूर कीजिए और अपने सवाल का आंसर लीजिए मुझसे। और अगर मेरे लाइव सेशन में आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो वहाँ पूछ लेना, मैं वहाँ आपके सवाल का जवाब दे दूंगा। दोस्तों मैं आपसे कहूँगा कि मेरा जो दूसरा चैनल है Vlogging with Rajveer, उसको आप ज़रूर सब्सक्रिप्शन कर लेना, डिस्क्रिप्शन के अंदर उसका लिंक है, अच्छे अच्छे व्लॉग आपको वहाँ मिलेंगे। मैं आपका दोस्त राजवीर अब लेता हूँ आपसे इजाज़त, फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक नई वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।